हलो दोस्तो आज मैं आपको ले जाओंगा फीफी आइलेंड की सेर पर फीफी आइलेंड फुकेट से करीब 45 मिनिट की दूरी पर बसा एक बहुत ही खुपसूरत आइलेंड है आज हम फीफी आइलेंड के साथ साथ और भी कुछ आइलेंड पर जाएंगे फीफी आइलेंड पहुचने से पहले हम रुकेहे थोड़ी देर स्नौकलिंग करने के लिए बीच समंदर स्नौकलिंग का मज़ा ही कुछ और है अब चलिए चलते हैं फीफी आइलेंड पर जैसे कि आप देख सकते हैं यहां कि यह चोटे चोटे आइलेंड पहुत ही खुबसूरत है यहां का पानी एकदम साफ है आप इसमें आरपार देख सकते हैं तो यह है फीफी आइलेंड अब मैं बहुत क्या हूँ फीफी आइलेंड पर जो कि फुकेट से करीब 45 प्रेट के डिस्टेंस पर बना एक आइलेंड का ग्रूप है यानि कि फीफी आइलेंड के अंदर कई सारे चोटे बड़े आइलेंड है इस वक्त हम जहाँ पर है इसका नाम है फीफी डाइलेंड और यह फीफी आइलेंड ग्रूप का सबसे बड़ा आइलेंड है यहाँ के आबादी करीब 3000 के आसपास है और यहाँ पर कुछ होटेल और रिजॉर्ट भी बने हैं तो अगर आप चाहे तो आप यहाँ पर नाइट स्टे भी कर सकते है पर मैं यहाँ पर सिर्फ डे ट्रिप के लिए आया हूँ तो चलिए एक्स्प्रोर करते है फीफी आइलेंड को फीफी डॉर्ण आइलेंड एक छोटे से कस्बे की तरह है जिसे खास टूरिस्ट को ध्यान में रखे डिवेलप किया गया है यहाँ पर कुछ रिजॉर्ट, रेस्टरॉंस और एक छोटी सी शॉपिंग मार्केट है अब मुझे बहुत भूख लगी है और यहाँ पर लंच भी तैयार है तो पहले मैं लंच करूँगा यहाँ पर लंच में ट्रिडिशनल थाई, वेच और नॉनवेच फूट सर्व किया जाता है अब मुझे लंच और यह थाई वेचितरियन फूट है इंडिन फूट से काफी दिफेंट है इसमें दो टाइप के राइस है पर लग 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 रहा है नॉरस भी है और यह वेचेबल शूप भी है और फूट भी है और फूट भी है तो लेट्स ट्राइट यह तेस्ट इस व्टिफरेंट थान रह रगूलर वेजटी इन फूट बद तो बद इस नोट बाद यहां पर कुछ रेस्टरान्स है और शॉपिंग के लिए कुछ छोटी-छोटी दुकाने भी बनी है यहां बनी इन दुकानों में आप कपड़े जूते एक्सेसरीज और सुवेनियर जैसी कई सारी चीज़े ले सकते हैं यहां पर बने ये आइलेंड्स पहाड़ों की तरह ऊचे है और कुछ आइलेंड्स की हाइड तो करीब 300 मीटर तक है तो अब चलते हैं अगले आइलेंड पर यह है खाई आइलेंड जो कि फीफी आइलेंड ग्रूप का एक बहुत ही चोटा सा पर बहुत ही क्यूट आइलेंड है अब मैं आ गया हूँ खाई आइलेंड पे जो कि फीफी आइलेंड के पास बना बहुत ही छोटा सा आइलेंड है यहाँ पे सिर्फ दो या तीन रेस्टरोंस है और कुछ वाटर स्पोर्स के आप्शन है पर यहाँ का पानी बहुत ही साफ है और स्नौर्कलिंग के लिए यह आइलेंड बहुत ही सही जगा है तो इस आइलेंड को एक्स्पोर करने के बाद मैं भी जाओंगा स्नौर्कलिंग करने के लिए यहाँ के पानी में कुछ रंग बी रंगी मचलिया और कोरल्स है फीफी आइलेंड का मेरा सफ़र बहुत ही एक्साइटिंग रहा यहाँ पर मैं फीफी डॉन और खाई आइलेंड पर गया यहाँ का ट्रिडिशनल लंच ट्राइ किया इस आइलेंड की गलियों में और शॉपिंग मार्केट में गूमा और स्नौर्कलिंग भी की अब वक्त है यहाँ से वापस लोट कर फुकेट जाने का